नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले बीए के हिस्ट्री मॉडल क्वेश्चंस के बारे में, यानी कि जो बीए में हिस्ट्री यानी कि इतिहास सब्जेक्ट होता है उससे जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में आपको बताएंगे, जो कि आप लोगों के एग्जाम के लिए हेल्पफुल है। तो जब भी आपका एग्जाम होगा हिस्ट्री का, तो आज की इस वीडियो में जो मैं क्वेश्चन बताने वाला हूँ ये आप लोग पढ़ के जाइएगा। हालांकि मैं आंसर भी बता दूंगा, क्योंकि आप सभी के कमेंट आते हैं कि सर आंसर भी बता दिया करिए, तो मैं आंसर भी बता दूंगा। हालांकि जो मैं क्वेश्चन बताने वाला हूँ ये सारे टॉप लेवल के, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा और बाद में भी पढ़ते रहिएगा, तभी आप लोग एग्जाम यानी कि जब एग्जाम देने जाइएगा तो ये क्वेश्चन को एक दो बार रिपीट कर लीजिएगा। हो सकता है कि आपको इसमें से जो मैं वीडियो में क्वेश्चन बताने वाला हूँ इसमें से दो चार क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिले। हालांकि क्वेश्चन का जो फॉर्मेट हो सकता है घुमा फिरा कर हो सकता है, लेकिन एग्जाम में कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है, टॉप लेवल के। चलिए बिना देर के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। मैंने फिल्टर करके सारे क्वेश्चन रखे जो टॉप लेवल के हैं, वही मैं आपको बता रहा हूँ। आप लोग ये कंफ्यूज मत होइएगा, प्रश्न नंबर पाँच है, इससे नहीं मतलब है मैं टॉप लेवल के छांट के रखा हूँ क्वेश्चन, इसलिए पाँच नंबर से शुरुआत है, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि हड़प्पा संस्कृति के निर्माता कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चलिए आंसर के बारे में पढ़ लेते हैं। हड़प्पा संस्कृति के निर्माता आपके एग्जाम में आ सकता है। लिखा है कि इस संबंध में तीन मत है। प्रथम मत में लक्ष्मण स्वरूप वत्स ने आर्यों को सिंधु सभ्यता का निर्माता माना है। द्वितीय मॉर्डन चाइल्ड ने सुमेरियों को सिंधु सभ्यता का निर्माता माना है। तीसरे मत में जॉन मार्शल ने द्रविड़ों को सिंधु सभ्यता का निर्माता माना है। डॉक्टर बिमल चंद्र पांडे का मत है कि ठीक है, भूमध्य सागरीय सिंधु प्रदेश में सबसे अधिक बहुसंख्या में थी, इसी जात ने सबसे अधिक योगदान दिया है। यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि हड़प्पा संस्कृति के निर्माता कौन है, तो इसमें इस संबंध में तीन मत हैं, अलग-अलग मत हैं और अलग-अलग मत हैं और साथ-साथ में अलग-अलग निर्माता भी माने जा रहे हैं। प्रथम मत में बताया जाए लक्ष्मण स्वरूप वत्स ने आर्यों को सिंधु का सभ्यता माना है, और फिर बताया जा रहा है कि द्वितीय में गार्ड चाइल्ड, ठीक, चाइल्ड, चाइल्ड ने सुमेरियों को सिंधु का सभ्यता माना है, और तीसरे में जॉन मार्शल ने द्रविड़ों को सभ्यता, अ, सिंधु सभ्यता का निर्माता माना है। तो आप लोग के एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आ जाएगा तो आप लोगों को एक का नाम नहीं लिखना है, तीनों के नाम जैसे इस क्वेश्चन में आंसर बताया गया सेम ऐसे ही आप लोगों को तीनों के मत अलग-अलग लिख देने हैं, पॉइंट वाइज करके लिख दीजिएगा या फिर जैसे है कॉमा वाइज करके वैसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। और ये भी आप लोगों को कॉमा करके लिख देना है, ठीक है, इन्वर्टेड कॉमा में कि भूमध्य सागरीय, ठीक है, सिंधु प्रदेश में सबसे अधिक बहुसंख्या में थी, इसी जात ने सबसे अधिक योगदान दिया। ओके, तो ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को क्लियर होगा। ये क्वेश्चन आप लोग गूगल पे भी सर्च कर लीजिएगा, पढ़ के भी जाइएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छः नंबर क्वेश्चन है, लेखन कला की प्राचीनता क्या है? लेखन कला की प्राचीनता के बारे में लिखिए। तो चलिए पढ़ते हैं आंसर में, इसमें क्या लिखा है, ये क्या चीज़ है। लिखा है कि प्राचीन काल में, ठीक है, प्राचीन कला में लेखन कला की प्राचीनता के संबंध में दो प्रकार की विचारधाराएं हैं, ध्यान दीजिएगा। प्राचीन, ठीक है, प्राचीन काल में लेखन कला की, यहाँ पर कला लिख दिया शायद मेरे हिसाब से प्राचीन, अ, यहाँ पर काल होना चाहिए। प्राचीन काल में लेखन कला की प्राचीनता के संबंध में दो प्रकार की विचारधाराएं हैं। पहली जो आपको बताई जा रही है मैक्स, ठीक है, मैक्स मूलर का मत है कि प-, ठीक है, पाणिनि की अष्टाध्यायी में एक, एक भी ऐसा शब्द, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, अष्टाध्यायी में एक भी ऐसा शब्द नहीं जो लेखन कला के अस्तित्व को प्रमाणित कर सके। उन्होंने लेखन कला को चतुर्थ शताब्दी ईस्वी पूर्व का पार, ठीक है, पारवर्ती काल माना है, ठीक है। और बर्नल ने कहा है, यानी कि पहले तो मैक्स मूलर के मत के अनुसार ये हो गया, दूसरा है कि बर्नल ने कहा कि भारतीयों ने, ठीक है, फिनेशियो निवासियों से लेखन कला का ज्ञान प्राप्त किया है। तो इस जो है प्राचीनता के संबंध में दो अलग अलग विचारधाराएं हैं, पहली है मैक्स मूलर मत के अनुसार, दूसरी है बर्नल के अनुसार। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ गया तो दोनों के मत अलग अलग लिख दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि एक लिखेंगे तो आप लोगों को कन्फ्यूजन रहेगा और एग्जामिनर को भी कन्फ्यूजन रहेगी, इसको पता एग्जामिनर को लगेगा कि इस स्टूडेंट को शायद एक ही के बारे में नॉलेज, अगर दोनों लिख देंगे तो पता चल जाएगा हाँ जो स्टूडेंट है वो काफ़ी ब्रिलियंट है, ठीक है, दोनों लिख दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शतमान क्या था। चलिए समझते हैं शतमान, आपके दिमाग में भी आ रहा होता है कि शतमान क्या है, what is शतमान, ठीक है। तो आंसर में लिख देना कि शतमान का उल्लेख तैत्तिरीय ब्राह्मण शतपथ ब्राह्मण आज से प्राप्त होता है। ध्यान दीजिएगा, शतमान का उल्लेख तैत्तिरीय ब्राह्मण शतपथ ब्राह्मण आज से प्राप्त होता है। त्रस्त, ठीक है, त्रस्त त्रि शतमानानि हिरा, ठीक है, हिराण्य दक्षिणा शतमान सोने का होता था। कई स्थलों पर कृष्णल का उल्लेख हुआ है, जिसके अनुसार शतमान और कृष्णल निश्चित भार की धातु की मुद्राएं थी। ध्यान दीजिएगा, जिसके अनुसार शतमान और कृष्णल निश्चित भार की धा, ठीक है, निश्चित भार की धातु की मुद्राएं थी। ध्यान दीजिएगा, शतमान हंड्रेड यानी कि सौ रत, ठीक है, रत्ती या सौ कृष्णल के बराबर होता था। डॉक्टर भंडारकर ने इसे वृत्ताकार सिक्का बताया। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि शतमान क्या है। तो आप लोग के एग्जाम में आ जाए क्वेश्चन तो ज़्यादा आप लोग घबराने घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि शतमान एक ऐसा वर्ड है जो आप लोग को थोड़ा समझने में या फिर कहने में थोड़ा अटपट लग रहा हो कि हाँ ये क्या चीज़ हो सकता है। तो आप सभी को इस आंसर मेरे बताने के बाद आप सभी को मालूम हो गया ये क्या चीज़ है, और ठीक है, और इसको किस लेखक ने किस आकार का माना है या फिर किस समाजशास्त्री ने या फिर राजनीतिज्ञ ने कैसे माना, तो आप सभी को ये भी पता हो गया, ठीक है। इन्होंने वृत्ताकार और सिक्का बताया है, ठीक है, डॉक्टर भंडारकर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभिलेखों के प्रकार, तो अभिलेखों के प्रकार क्या है इसके बारे में डिटेल में लिखिए, चलिए समझते हैं। लिखा कि प्राचीन भारतीय इतिहास के निर्माण में अभिलेखों का विशेष महत्व रहा। सबसे पहले आंसर में आप लोगों को यही लिख देना है कि अभिलेखों के प्रकार में, तो इतिहास से जुड़ा क्वेश्चन है तो आपको लिख देना है प्राचीन भारतीय इतिहास के निर्माण में अभिलेखों का विशेष महत्वपूर्ण रहा है या मुख्य योगदान रहा है। और लिखा है कि सुविधा की दृष्टि से अभिलेखों को निम्नलिखित प्रकार से विभाजित किया गया है, ठीक है। तो यानी निम्नलिखित का मतलब होगा कई प्रकार में इसे विभाजित किया गया है, डिवाइड किया गया है, ठीक है। इसमें बताया जा रहा है, ठीक है, व्यापारिक अभिलेख, ठीक है, पहला है व्यापारिक अभिलेख, दूसरा है तांत्रिक अभिलेख, ठीक है, और तीसरा है धार्मिक और शिक्षात्मक अभिलेख, और नेक्स्ट है शासन संबंधी अभिलेख, और है प्रास्तिपरक अभिलेख, पूजा या समर्पणक अभिलेख, दान संबंधी अभिलेख, स्मारकीय अभिलेख और साहित्यिक अभिलेख। तो ये रहे अभिलेखों के प्रकार जो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इसका जो अभिलेखों का महत्व है वे बहुत विशेष है और उनके नाम भी और कितने प्रकार के ये मैंने भी आप लोगों को लिखे जो कॉमा कॉमा करके लिखे हैं, अगर आप लोग इनको जैसे कि पहला है इसमें व्यापारिक अभिलेख, तो पहला आप लोग व्यापारिक अभिलेख लिख दीजिएगा, दूसरा पॉइंट करके लिख दीजिएगा, ठीक है, तांत्रिक अभिलेख, और तीसरा लिख दीजिएगा धार्मिक और शिक्षात्मक अभिलेख। तो इस तरह लिखेंगे तो आप लोग को थोड़ा कॉन्फिडेंस भी फील होगा और अच्छा भी लगेगा, क्योंकि कॉमा करने में थोड़ा समझ में कम आता है, ठीक है। तो पॉइंट वाइज करके लिख दीजिएगा, एक दो तीन, या फिर रोमन में लिख दीजिएगा, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी के धर्म पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो जो आप सभी को मालूम होगा सिंधु घाटी, भले इसके बारे में नॉलेज ना हो, लेकिन सिंधु घाटी तो आपने सुना ही होगा। चलिए पढ़ते हैं सिंधु घाटी के धर्म पर, यानी कि जो सिंधु घाटी का जो धर्म था उस पर आप लोगों को थोड़ी सी जानकारी लिखनी है, ठीक है। क्या है इसमें आंसर में लिख देना कि सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग संभवतः एक ईश्वरीय सत्ता में विश्वास करते थे। ध्यान दीजिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे, या फिर आप कह सकते हैं कि उदाहरण के लिए कि ए, जो भारतीय लोग थे, ठीक है, वो ईश्वर पर विश्वास रखते थे। इसी तरह यहाँ पर सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग संभवतः एक ईश्वरीय सत्ता पर विश्वास करते थे। इसे वे विश्व की ठीक है, सृजनात्मक शक्ति मानते थे। इस परम शक्ति के दो स्वरूप की कल्पना उनके मन से ज्ञात होती है। पहली है एक परम पुरुष और दूसरा परम नारी। ध्यान दीजिएगा, एक परम पुरुष और दूसरा परम नारी, ठीक है, दो स्वरूपों की कल्पना उनके मन में ज्ञात होती है, जो कि एक परम पुरुष और दूसरा परम नारी। और लिखा है कालांतर में विकसित हिंदू धर्म की, ठीक है, पुरुष एवं प्राकृतिक, ठीक है, धर्म की पुरुष एवं प्राकृतिक शिव और पार्वती की कल्पना का आधार यही द्वंद्वात्मक धर्म ज्ञात करते हैं। ध्यान दीजिएगा, यही द्वंद्वात्मक धर्म ज्ञात होता है। वे ठीक है, शिलाखंडों, विशाल वृक्षों तथा पशुओं में आत्मा का निवास मानकर उनकी पूजा करते थे। इससे यह इंगित होता है कि वो बहुदेववादी भी थे। तो ये है संक्षिप्त जो सन, जो सिंधु घाटी है उसमें किस प्रकार के धर्म था और वो कैसे था उसके बारे में छोटी सी या संक्षिप्त, यानी संक्षिप्त का मतलब होता है छोटा ही, तो उसके बाद संक्षिप्त टिप्पणी। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि सिंधु घाटी की वो धर्म था वो उस वो किस प्रकार की थी, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इनको नोट डाउन करके लिखिए, ये सारे क्वेश्चन पढ़ के जाइएगा, एग्जाम भी जब होगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोथल का, ध्यान दीजिएगा दस नंबर है कि लोथल का पुरातात्विक महत्व बताइए। तो चलिए इसके बारे में समझते हैं क्या है। लिखा है कि यह स्थान अहमदाबाद के 50 मील दक्षिण में धोलुखा तालुका के सरगवाला गांव में स्थित है, यानी कि लोथल का प्रो, ठीक है, पुरातात्विक महत्व। तो लोथल जो स्थित है वो यहाँ पर बताया जा रहा है, इस एड्रेस पे यहीं पर स्थित है ये। और यहाँ टीला का अंडाकार एवं निकटवर्ती भूमि से 18 फीट ऊंचा है। ध्यान दीजिएगा, लोथल का पुरातत्व जो है, ठीक है, पुरातात्विक है, वो पचास, यहाँ अहमदाबाद से पचास मील दक्षिण में लो, लोधुका तालुका के सरावगाल में स्थित है। यहाँ ये जो है यहाँ पर टीला अंडाकार एवं निकटवर्ती भूमि से 18 फीट ऊंचा है। यहाँ का उत्खनन, ठीक है, उत्खनन को उत्खनन प्रोफेसर एस आर राव ने कराया। ध्यान दीजिएगा, एस आर राव ने कराया, याद रखिएगा, ठीक है। और लिखा यहाँ के पुरावशेषों को पांच निर्माणात्मक कालों, ठीक है, कालों में विभाजित किया गया। यहाँ के उत्खनन से प्रसिद्ध डाक यार्ड प्रकाश में आया है। इससे पता चलता है यहाँ, ठीक है, इससे पता चलता है कि यहाँ से सुमेरियों से व्यापार होता था। तो ये ध्यान रखिएगा, ये जो है यहाँ के उत्खनन से प्रसिद्ध डाका यार्ड प्रकाश में आया है। इससे पता चलता है कि यहाँ में सुमेरियों से व्यापार होता है। ध्यान रखिएगा, सुमेरियों से व्यापार होता है। ये मेन पॉइंट है, आप लोग याद रखिएगा। लोथल का पुरातत्व एक महत्व, इसके बारे में क्या महत्व है, यानी कि एक स्थान है, ठीक है, और उसका ये महत्व है कि वो इतने यहाँ यहाँ पर इतने ऊंचा था और इसका जो है उत्खनन है वो इन्होंने कराया है, ठीक है। और ये यहाँ पर यहाँ पे ये ज्ञात होता है कि सुमेरियों यहाँ पर व्यापार होता था, ठीक है, सुमेरियों से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोथल का गोदीबाड़ा, तो लोथल का गोदीबाड़ा क्या है ये समझते हैं। तो लिखा है आंसर में कि लोथल का गोदी, ठीक है, गोदी या डाक डाक यार्ड एक विशिष्ट प्रकार के भवन में था। ध्यान दीजिएगा, ये जो है बताया जा रहा है लोथल का गोदी बाड़ा, ये एक विशिष्ट प्रकार के भवन में था। यह अड़तालीस पॉइंट, ठीक है, फाइव या पाँच मीटर लंबा और बयालीस पॉइंट पाँच मीटर चौड़ा तथा तीन पॉइंट फाइव मीटर यानी पाँच मीटर ऊंचा था। यह कच्ची ईंटों के चबूतरों पर बना था। ध्यान दीजिएगा, लोथल का बाद जो गोदी बाड़ा है ये बताया जा रहा है ये कच्ची ईंटों के चबूतरों पर बना था। इस भवन की बनावट शतरंज के खानों की तरह थी। जो इसका जो आकार था, जो लोथल का गाड़ी जो गोदी बाड़ा था, इसका जो आकार था, इसकी जो बनावट थी वो थी शतरंज के खानों की तरह। यहाँ कच्ची ईंटों के बारह चौकोर तथा ऊंचे चबूतरे मिले जो चार चार की तीन तीन पंक्तियों में विभाजित थे। इसके बीच में लंबी लंबी गलियां भी हैं। ये रहा लोथल का गोदी बाड़ा क्या है, कितने मीटर ऊंचा, लंबा और चौड़ा था, ये आपको जानकारी हुई। और ये किस आकार का बना था, किससे बना था और इसमें क्या क्या किन पंक्तियों में विभाजित था, ये जानकारी आपको मिली है, जो कि लोथल का गोदी बाड़ा। तो ये आंसर आ गया, क्वेश्चन आ गया, तो आप लोग ऐसे ही लिख दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गिलगामेश महाकाव्य, तो गिलगामेश महाकाव्य से क्या समझते हैं या क्या है, चलिए पढ़ते हैं। लिखा साहित्य के क्षेत्र में बेबीलोनिया की देन अत्यधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है। उन्होंने विश्व के प्रथम महाकाव्य की रचना की। ध्यान रखिएगा, जो याद रखिएगा, उन्होंने जो कि यहाँ पर बताया जाए साहित्य के क्षेत्र में बेबीलोनिया की देन अत्यधिक महत्वपूर्ण मानी जा रही है। बेबीलोनिया, ठीक है, उन्होंने विश्व के प्रथम महाकाव्य की रचना की, याद रखिएगा, इसका नाम है गिलगामेश। गिलगामा, ठीक है, गिलगामेश एक महाकाव्य है जो कि विश्व का सबसे प्रथम महाकाव्य की रचना मानी जाती है, ठीक है, कि रचना है, ठीक है। तो आप लोग ये याद जरूर रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिखा है कि गिल, ठीक है, गिलगमेश, ध्यान दीजिएगा, गिलगमेश मेन पॉइंट में आ जाते हैं, थोड़ा यहाँ पर प्रॉब्लम हो गई, ठीक है। कहाँ पर थे हम लोग, कहाँ पर थे, गिलगामेश महाकाव्य पे, ठीक है, थे। यहाँ पर लिखा है गिलगमेश एरक राज्य के प्रथम राजवंश का पांचवा शासक था, ठीक है। गिलगमेश एरक राज्य के प्रथम राजवंश का पांचवा शासक था। बेबीलोनियन वासियों ने उसके साहसपूर्ण कार्यों की गाथाओं का एक सूत्र में पिरोकर महा, महाकाव्य का रूप दिया। इस महाकाव्य में श्रेष्ठ रचना तथा, ठीक है, श्रेष्ठ रचना तथा प्रलय के संबंध में भी रोचक कथाएं हैं। तो ये है गिलगामेश महाकाव्य का मेन, ठीक है, पॉइंट, जो कि आप लोगों को याद रखना है। ये किसके द्वारा इस रचा गया है, ठीक है, और ये इस महाकाव्य में क्या-क्या है, ये जानकारी आपको गिलगामेश महाकाव्य से मिलती है। गिलगामेश महाकाव्य से संबंधित जो क्वेश्चन है उससे, ठीक है। तो आई होप समझ में आ गया होगा ये भी, ठीक है। दो चार बार क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, आंसर समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हेरोडोटस, हेरोडोटस क्या है, इसके बारे में क्या समझते हैं, चलिए जानकारी दीजिए, पढ़ते हैं। आंसर में लिखा विश्व के प्रथम इतिहासकार हेरोडोटस, ठीक है, चार सौ चौरासी से 425 ईसा पूर्व ने यूनान पर ईरानी आक्रमण का इतिहास अत्यंत रोचक ढंग से लिखा। वह इतिहास लिखने की कला का जन्मदाता था। वह विदेशी था और एथेंस में आकर बस गया। उसने फारस, ठीक है, यूनान के युद्धों का वृत्तांत तथा यूनान के आसपास रहने वाली जातियों का इतिहास लिखा। जो हेरोडोटस था, ध्यान दीजिएगा, विश्व के प्रथम इतिहासकार हेरोडोटस थे, ठीक है। यहाँ पर वही इस क्वेश्चन से यही साबित होता है कि विश्व के प्रथम इतिहासकार हेरोडोटस होते हैं, जो इतने इतने पूर्व में यूनान पर ईरानी, ईरानी आक्रमण का इतिहास अत्यंत रोचक ढंग से लिखा है इन्होंने, ठीक है, याद रखिएगा। वह इतिहास लिखने का कला का जन्मदाता था, यानी इतिहास के लिखने के जो कला थे, जो ज्ञान थे, उसके जो जन्मदाता थे, यानी आप लोग कह सकते हैं फादर ऑफ हिस्ट्री, ठीक है, हिस्ट्री आप लोग ये, ये कह सकते हैं इतिहासकार, ठीक है, हिस्ट्रिकल। तो आ, अगला क्वेश्चन हम इसी में पढ़ेंगे, यानी कि ये क्वेश्चन आप लोग क्लियर हो गया होगा, ठीक है। हेरोडोटस कौन था और ये किसके बारे में क्या जानकारी है, ये इस क्वेश्चन से इसका आंसर आप लोगों को मिल गया है, ठीक है, यहाँ पर आंसर मिल गया, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि असुर बनिपाल से आप क्या समझते हैं, क्या है, इसके बारे में जानकारी दीजिए। तो इसके बारे में पढ़ते लिखा कि सारगन द्वितीय के उत्तराधिकारियों में असुर बनिपाल छः सौ उनहत्तर से 633 ईसा पूर्व एक महान विजेता था तथा सफल शासक सिद्ध हुआ। उसने मिस्र को जीता, उसने अनेक युद्ध लड़े और अपनी क्रूरता के कारण बदनाम भी हुआ। यद्यप उसमें शालीनता का भी कमी नहीं थी। उसके समय में असरिया की शक्ति अपनी पराकाष्ठा पर पहुंच चुकी थी, परंतु उसके बाद विदेशी आक्रमणों के कारण असरिया का तेजी से पतन आरंभ हो गया। तो ये रहा असुर बनिपाल के बारे में इसका संक्षिप्त परिचय या जानकारी। ठीक है, हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फराओ क्यों प्रसिद्ध है। चलिए पढ़ते हैं फराओ क्यों प्रसिद्ध है। मिस्र का राजा फराओ कहलाता था, यानी कि मिस्र का जो राजा था उसे फराओ कहा जाता था, यानी कि फराओ कहलाता था। फराओ का अर्थ है सर्वोच्च भवन जहां ईश्वर निवास करता है। तात्पर्य यह है कि मिस्र का फराओ शक्तिशाली तथा निरंकुश शासक था। मिस्र में लगभग इकतीस राजवंशों ने इकतीस सौ वर्ष तक शासन किया और अंत में तेरह सौ बत्तीस ईसा पूर्व में सिकंदर ने इस पर अधिकार कर इसे अपना एक उपनिवेश बना लिया। इस युग में फराओ का मुख्य उद्देश्य पिरामिडों का निर्माण करना था। यानी कि फिराव क्यों प्रसिद्ध था? तो फिराव मिस्र का राजा फराओ कहलाता फराओ कहलाता था और इसका जो अर्थ है वो सर्वोच्च भवन जहाँ पर ईश्वर निवास करता था। इस युग का जो, ठीक है, इस युग में फराओ का मुख्य उद्देश्य जो था वो पिरामिडों का निर्माण करना था। तो ये याद रखिएगा, कोई ज़्यादा आप लोग को डिटेल में नहीं जाना क्योंकि ये सारे क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय बेस के, तो आइए आप समझ में आ गया होगा। दो तीन बार क्वेश्चन का आंसर पढ़ लीजिएगा, सारे क्वेश्चन बहुत ही टॉप लेवल के एग्जाम में आप लोग ये सारे क्वेश्चन पढ़ के जाइएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ। Telegram चैनल से जुड़ जाएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।